अवी भाषण में, खाली में संपन चुनावों के विशे में, जो बात कही गई उस संदर में में मेरा कहना था कि नीत, नियत, निश्था और निर्णे के विकास के पृति यह समर्पि विश्वास के पृति यह समर्पित जनादेश था इस चुनाव में कई और विशेष्टाए रही भारत के लोकतंत्र को एक नए सुरूप में और एक नए विस्तार पाने का अवसर प्राप्थ हुआ जम्मू काश्मीर में जिस प्रकार से चुनाव संपन हुए और जिस प्रकार से लोगों ने बढ़ चड़ कर जिस प्रकार की लोगों ने बढ़ चड़ कर से बागिता की यह लोगतंत्र के लिए एक बहुत सुखत संयोग रहा अगर जम्मू और उधमपुर में 68 और 72 प्रतिशत वोटिंग हुई तो ये भी ये देखने को मिला कि काश्मीर घाटी में अनन्तनाग में 33 प्रतिशत और बार्मूला में 69 प्रतिशत पोलिंग हुई जो आज तक कभी भी इतनी पोलिंग चुनावों में साभागिता नहीं रही थी लोगतंत्र के इस पर्व की इस अवसर को निश्यत रूप से हमें अप्रिशेट करना चाहिए यद्देपी हमारे विरोधी कुछ अधिक उत्सा और उच्छंकरता में दिखाई पड़ते हैं परंतो इन चुनावों में हमारी सरकार की स्विकारता और विस्तार एक नए आयाम तक पहुँचा है पहली बार हमने उडिशा में इस पश्ट बहुमत के साथ अपनी सरकार बनाई है और हमारे विरोधी शायद भूली गए कि स्री नवीन पट्टाएगी से पहले वहां कभी कॉंग्रेस का मुक्यमंत्री हुआ करता था अन्तिम मुक्यमंत्री गिर्दर गोमांगी थे जो कॉंग्रेस के थे और ऐसा प्रतीत होता है कि उनको अब वो विशे विस्मृत हो गया है यानि उन्होंने मान लिया कि वो उडिशा में अब सत्ता की लड़ाई में ही नहीं दूसरा विशे इस शुनावों के संदर्म में दक्षण भारत का विशे आया था महोदय मैं बताना चाहता हूँ कि हमारे विरोधी और विशेशकर कॉंग्रेस पार्टी इस विशे को बहुत उठाते थे कि दक्षण भारत में उनका बहुत प्रभाव है तो मैं बताना चाहता हूँ पुधान बंत्री शी नरेद्र वोदी जी के नितुर्त में हमारे गठबंदन ने और भारती जनता पार्टी ने दक्षण भारत में भी कॉंग्रेस से अधिक वोट प्राप्त करके दिखा रहे हैं तेलंगाना में हमारे आठ सीटे ही नहीं है हमारा मत प्रिश्यत 35 प्रिश्यत करनाटक में हमारा मत प्रिश्यत 45 प्रिश्यत है केरल में हमारी एक सीट आई है मगर 17 प्रिश्यत मत है और सवापति महोदे मैं आपके मार्जम से पूरे देश का ध्याना करशित करना चाहता हूँ कि तमिल नाडु में कॉंग्रेस को 10.25 प्रिश्यत वोट मिला है और भारती जनता पार्टी को 11.25 प्रिश्यत वोट मिला है यानि तमिल नाडु में भी हमने पहली बार दहाई यंग में मत्रिश्यत प्रिश्यत प्राप्त किया है और कॉंग्रेस से अधिक वोट प्राप्त करने में सफलता हासिल की है यानि किसी जमाने में जब उनका नारा हुआ करता था कि सारे भारत से नाता है और सरकार चलाना आता है आज वस्तिती यह हो गई कि इस चुनावों में भारती जंता पार्टी ने अपने को मोदी जी के नितुर्त में सारे भारत से नाता इस्थापित करके एक वास्विक अर्थों में पूरे भारत में अपना प्रभाव रखने वाले और जन समर्तन राश्पदी महोदे ने इस पनर दिलाया कि हम पाचवी बड़ी अर्थवस्ता बने इन पाच वर्षों महोदे हैं हम सिर्फ पाचवी बड़ी अर्थवस्ता नहीं बने पाचवी बड़ी अर्थवस्ता किसको पीछे चोड़ के बने उस घ्रिटन को पीछे चोड़ कर बने ज पोलर इनरजी के मैनिफेक्चरर बने हम दुनिया के तीसरे बड़े आटो मोबाइल के मैनिफेक्चरर बने आट डोमेस्टिक सिविल अविएशन का सेक्टर भारत का दुनिया में तीसरे नंबर का हो गया है और हम दूसरे नंबर के मोबाइल हैंड सेट मैनिफेक्चर बनाने वाले देश बने और infrastructure में invest करने वाले हम दुनिया के number one के देश बने और digital payment में हम दुनिया में number one के देश बने और महोदय इतना ही नहीं हुआ पिछली लोगसभा और इस लोगसभा के बीच में चान के अचूते कोने दक्षणी द्रू को छूने वाले हम दुनिया के पहले देश बने जिसका राष्ट्पदी महोदया ने उलेक किया निश्यत रूप से उसमें हमारे वैज्यानिकों ने बहुत बड़ी भूमिका निभाई परंतु प्रधान मंत्री जी का निरंतर संबर्धन सहयोग और संबल उन्हें प्रात होता रहा महत्तपूर बात ये रही है कि उस पॉइंट का नाम पुणान मंत्री जी ने क्या रखा पॉइंट शिव शक्ति यानि हमारी इस्त्री शक्ति को वो इस्थान चान्द की उचाई तक देने का काम किया और यहीं पर मैं बताना चाहता हूं सभापति महोदे इसी समय देश में कुछ राजनेतिक दल ऐसे हैं जो यह कहते हैं कि हिंदू धर्म में जो शक्ति है उससे हमें लड़ना है और दूसी तरफ हमारा संकल्ब यह है कि उस शक्ति को चान की उचाई तक ले करिस्थापिट करना है जो माननी प्रधान मंतरी जी के नित्रत में हुआ है महोदे मैं एक बात और कहना चाहूंगा चुनाव संपन्न हुए मगर यह चुनाव एक मामले में इस देश के अद्बूच चुनाव थे सामानता चुनाव होते हैं चुनाव परिडाम के दिन एक पार्टी के कारेले में मिठाई बटती है धुन धड़ाका होता है दीवाली होती है और दूसरे की जगहें गलियारे खाली ने जराते हैं मगर यह चुनाव एक ऐसे चुनावते महोदे जहां दोनों जगहें के चूट रहे थे भागपा का रहेले में भी और कॉंग्रेस का रहेले में भी ऐसा क्यों हो रहा था हमें तो इस पुश्ट महुमत पिला लगातार तीसरी बार सरकार बनाई मगर वहां पर तालिया क्यों बज रही थी महोदे मैं आद दिलाना चाहता हूं जो थर्ड कि जैसे उन्होंने बहुत बड़ी उप्रप्ती हासिल कर ली हो उसका कारण यह है महोदे कि एक बच्चा होता है जो टॉपर होता है जिसे डिस्टिक्चन मार्क्स मिल लेते वो फर्स डिवीजन मार्क्स पाए तो उसके चेहरे पे वो खुशी नहीं होती है और धड़ा कांग्रेस के साथियों में बहुत उत्साह और उल्लास मजर आ रहा है तो मैं एक अपना अनुहां बताना चाहता हूं हमारे हमारे जन्रेशन के जो लोगे उन्हें याद होगा कि उस जमाने में जब परिच्चा का परिणाम आता था तो सिर्ट डिवीजन पता लगती थी प कालबी य Aku One के महले में सज्जन थे वो थर्ड डिवीजन पास हुए कर एक लड़का और एक फटाश्ट वाला मेरइंत więks। तो ने पुचा भाई तुम थटाश्ट डिवीजन पास हुए ओतो तो तुम्हारे इंदर खुशी क्यों हैं इतनी खुशी क्यों हैं तो जानतें डिविजन वाले ने का जवाब दिया साब ये तो फस्ट डिविजन आए ना हमारे तो तीन हैं फस्ट डिविजन विट टू बाड़ी गार्ड तो ये हमारे सही होगी फस्ट डिविजन विट टू बाड़ी गार्ड्स का जो उलास मना रहे हैं उनके लिए मैं बताना चाहता हूँ कि वस्विस्थिती ये है कि तीन साल मिलाकर 42, 44, 52 और 99 मिलाकर इनके उतने नहीं हैं जितने अकेले भारती जंता पार्टी के 240 मैं ये भी आद दिलाना चाहता हूँ, 1984 के बाद से आज तक 40 साल में कभी कॉंग्रेस को 240 सीटे नहीं मिली है, पीवी नर्स महराव जी के समय में 232 मिली थी, बाद में उनकी कुछ सीटे बढ़ी थी, यानि जो 40 साल में मुकाम नहीं हासिल हो पाया, उसके बावजूद उन लो प्रधान मंत्री जी तीसरी बार इस पर्ष्ट पहुमत के साथ प्रधान मंत्री बनने में सफल हुए, तो इन लोगों के लिए एक बात कहना चाहूंगा, मैं एक लाइन प्रधान मंत्री जी की तरफ से, कि दरिया का सारा नशा उतरता चला गया, वो मुझे डुबाता रहा और मैं उभरता चला गया, दरिया का सारा नशा उतरता चला गया, वो मुझे डुबाता रहा और मैं उभरता चला गया, और ये 44, 52, 92, अरे मंजिल समझ के बैठ गए जिस पे चंद लोग, मैं ऐसे कितने ही रास्तों से गुजरता चला गया। तीसरी बार किसी प्रधान मंत्री को बहुमत प्राप्त करके जनता ने आशिरवात दे कर सदन में भेजा हूँ, और जिस समय प्रधान मंत्री जी ने के बारे में ये विशय आया था, उस समय हमारे विपक्ष के साथी लोग बहुत ज़्यादा डिस्टरबेंस भी किये थे, उनके अंदर कुछ एक बेचैनी में जरा रही थी, क्यों? क्योंकि मोदी जी ने लगातार तीन बार इस्पस्ट बहुमत प्राप्त करके वो कार्य किया है, जो पंडित जवालाल नहरू जी के रिकॉर्ड की बराबरी कर ली, और इसलिए शायद हमारे विरोधियों को… एक्ष प्राइम्सर कुछ बोलना चाहता है कर आप समय उन्हें बीच में दे सकते हैं… मुद्ध बीच में जाहता है। All our senior members wants to raise the issue of the need. What has happened? Laks and laks of students are suffering in the country. Please. I have no objection. But the point is, the government has already taken the decision and ordered for a CBA inquiry. The inquiry has not been completed. In two, three states, they have arrested the people who are responsible for this type of damage. Sir, please, sir. I am sitting in this house. I don't want to take sides. But so far as the need examination is concerned, what has happened? Yes, I do agree. You can't fix the responsibility. Because there are thousands of examiners in the whole country. It is so easy to fix the responsibility on an individual. The examination has, of course, it has gone wrong. And the government has taken the decision. It is a right decision. The concerned minister... No, the concerned minister has taken the decision. Till the inquiry is completed, you can't take responsibility and damage the image of the government. I don't agree that we have got sufficient scope to debate on the issue of the, on the president address, on the president address you can discuss. But this is not the way. And just and until the inquiry is completed, you can't, you can't fix the responsibility. I am not going to take sides. But the way in which, for all the elders, there are senior leaders, there are mature leaders, I don't know. When the inquiry is going on, how can I, how can I, how can I go on attacking the government? It is not the way. I want to appeal to all mature leaders, senior leaders. Please, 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 knowing full well, you know, the entire issue, I only appeal to you, not to say unnecessary, the government has done its duty, when the inquiry is going on, till the inquiry report comes, the minister, the minister, the HRD minister, cannot take any decision, or the government cannot take any decision, till the inquiry is completed, and the culprit is known, then only we can discuss about the concerned person, who is responsible. So, I make an appeal to all the members, see that, let the house go smoothly, that's also what I can appeal to you. The ex-prime minister is very mature, I mean, Devogada Ji is a big fan of the country, where did you listen to me, please, I mean, I mean, Sudhan Sohoji, please continue your speech. जयरोड़ोडे माईदे इस सभ्वादि महुदे अभी इस सदन के सबसे वरिष्ट सदस्य, वयोवरद नेता, पूर्यपरदान मंत्री आदरणी HD ड्रुगोड़ा जी ने, जो विचार कहे, बड़े दुख का विशे है, कि 21 घंटे का समय आवंटित होने के बावजूद सबसे वरिष सदस के द्वारा या नुरोग करने के बावजूद जिस प्रकार का आचरण दिखाये जारा इससे साफ समझ में आता है सभापधि महोदे कि इनका उद्देश सवाल सवाल का जवाब और जवाब के सवाल में नहीं है इनका उद्देश बवाल में अजिक दिखाई पढ़ रहा है इसलिए ये अपोजिशन की इस नियद को भी सपस्ट करता है अब मैं विशेप आता हूँ जो मैं बता रहा था कि बिंदू क्रमांग 5 पर राश्पदी महोद्या ने कहा कि ये देश के इतिहास में 60 साल के बाद ये पहली बार एक घटना हुई है जब लगातार तीन बार किसी प्रधान मंतरी को इस पश्ट महुमत प्राप्त किया हूँ और जिस समय महा मही मिराश्पदी महोद्या ने ये शब्द बोला था हम सब को ध्यान है सबसे अनेक विपक्षी सदस्यों ने अपनी अपनी सीट पर आवाजे करते हुए इसका प्रतिबात किया था संभावता उनके मन में इस बात के लिए स्विकारता नहीं हो पा रही थी कि ये कैसे हो गया कि लगातार तीसरी बार मोदी जी के नितुर्त में भारत की जंता ने इस पश्ट जनादेश दिया और पंड़ि जवाला नहरुजी का वो रिकार्ड जिसके उपर वो बहुत इत्राते थे उसकी बरावरी हो गई मगर हमारे बहुत से विपक्षी सदत से कहते हैं कि साथ नहरू जी की बराबरी तो मोदी जी से नहीं हो सकती तो सभापधी महोदे मैं आपके माध्यम से कहना चाहता हूँ कि तीसरी बार मोदी जी चुन के आए हैं और ये मैं भी मानता हूँ कि नहरू जी और मोदी जी में बराबरी नहीं हो सकती, इसलिए तीसरी बार आने पे मैं सिर्फ तीन बिंदु दूँँगा, जिस पर हम मानते हैं कि नहरू जी और मोदी जी की बराबरी नहीं हो सकती, नमबर वन, जब मोदी जी इस देश के प्रध बैठक में नहीं आऊंगा जिसमें मेरे बारे में विचार हो रहा हूँ यह होता है नैतिकता के आधार के उपर निर्णे और उस समय राजनाज सिंग जी पार्टी के अध्यक्ष थे तो मुझे यह दाय तो दिया गया था कि मैं मोदी जी को रिसीव करके अध्यक्ष के कमरे मे बैठा लूँ और जब बैठक समाप्त हो जाए तो अब एक साथ जाएंगे प्रेस कांफरेंस में घोशित करने के लिए और महोदे पूरा पार्लेमेंटरी बोर्ड एक मत था सारे कारकरता एक मत थे और पूरा देश एक मत था और तब प्रधान मंत्री के कैंडिडेट मोदी जी घोशित हुए उधर पंडिड जवालना नहरू जब कैबिनिट मिशन प्लान के तहट 26 अपरेल 1946 को कांफरेस का नयाप जख्ष चुना जाना था और उसके लिए कांफरेस वर्किंग कमेट्री की बैठक होनी थी और 20 अपरेल को मौलाना आजाद को गांदी जी ने लेटर लिखा कि आप अपना नामांकन वापस ले लीजिए और मैं चाहता हूँ कि नहरू जी प्रधान मंत्री बने परन्तु इसके बावजूद उस बैठक के अंदर क्या हुआ इसका रिकॉर्ड आचारिक किफलानी ने अपनी किताब गांदी इस लाइफ एंड थाट मौलाना अजाद ने अपनी किताब इंडिया विंस फ्रीडम राज मोहन गांदी ने अपनी किताब सरदार पटेल और उस समय के सबसे प्रक्षात पत्रकार दुर्गादास ने अपनी किताब इंडिया फ्रॉम कर्जन टू नहरू इंदेर आफ्टर में लिखा है कि एक प्रधान मंत्री के कंडिडेट बनने वाले मोधी जी और शून ने वोट पाकर प्रधान मंत्री के कंडिडेट बनने वाले सरदार हमारे नहरू जी एक वो नेता जिसको पूरे देश नेता माना एक वो नेता जिसको उतकी पार्टी में किसे ने नेता नहीं माना इसलिए व उस समय गांदी जी की इक्षा के बावजूद किसी ने नहरु जी को वोट नहीं किया तो मैं कह सकता हूँ आज खड़गे जी की सिती उस समय के नहरु जी से बेतर है अब मैं दूसरा बिंदू कहना चाहता हूँ कि इसमें वाकई पुरदान मंत्री शी नरिंद्र मोदी जी और खड़गे जी में तुलना नहीं हो तकती देखे नहरु जी ने के विशे में प्रक्षात शायर मज़ू सुल्तान पुरी ने काटके लिख दिया था कि उनकी कारेशेली में हिटलर की जलक दिखती है और उसके बाद सभापति मोदे दो साल जेल में रहे था और यहां मोदी जी के समय में हिटलर की मौत मोदी जी की मृत्त की कामना और कब्र खुदेगी जैसी बात कहने वाले लोग तो छोड़िये जिनोंने बोटी-बोटी की बात कही थी वो सम्मानिस सदस्वे होकर अगले सदन में आ गए और इसके बावज़ूत किसी पे कोई कारवाई नहीं हो रही है तो मैं मानता हूँ कोई तुलना नहीं है मोदी जी और नहरू जी की दोनों की अप्रोच में जमीन आस्मान का अंतर है और एक मैं बात और कहना चाहता हूँ हमारे तीसरा बिंदू हमारे प्रधानमंत्री सी नरेंद मोदी जी को कितने देशों ने अपना सर्वोच नागरिक सम्मान दिया इसमें भूटान फ्रांस पाकुआ नियुगिनी मेरे विरोधी विशेश रूप से सुनें इसके अतरिक तमाम मुस्लिम देश इजिप साउदी अरबिया यूनाइटेड अरब अमीराद बहरीन अफगानिस्तान और विशेश कर ध्यान दे फिलिस्तीन इतने देशों ने अपना सर्वोच नागरिक सम्मान प्रधान मंत्री प्रधान मंत्री जी ने किसको सर्वोच सम्मान दिया हमने भारत के हमारी सरकार ने और सरकार की बनाई समीति ने सिर्फ हमारे नेताओं स्वरगी अटल विहारी बाजपे जी और आधरनी लाल किष्ट अडवानी जी को ही भारत का सर्वोच नागरिक सम्मान नहीं दिया हमन कॉंग्रेस के भी नेताओं को सम्मान दिया कॉंग्रेस के तीन बड़े नेताओं को भारत रत न मिला मदन मोहन मालवी जी को हमारी सरकार में भारत रत न मिला प्रणों मुखर जी को हमारी सरकार में भारत न मिला पीवी नर्समाराव जी को हमारी सरकार में भारत न मिला हमारी पार्टी के नहीं थे परंतु करपूरी ठाकुर जी को भारत रत मिला और कॉंग्रेस के नेता ससी जमीर और तरुन गोगोई जी को पदमे वाड मिला। दूसरी तरफ नहरू जी ने क्या किया ना किसी से वाड मिला अरे भाई दूसरी पार्टी छोड़िये अपनी पार्टी के सरदार पटेल और बाबा साव अंबेटकर को भी नहीं दिया उन्होंने अपनी सरकार से खुद को भारत रत ले लिया यानि एक मोदी जी जिन्होंने सब को भारत रत ले दिया और एक उनकी सरकार जिसमें खुद को भारत रत ले मिल गया तो मैं मानता हूँ कि इन तीनों बिंदों पर नहरू जी और मोदी जी में कोई तुलना नहीं है इसलिए मैं कह सकता हूँ कि मोदी जी नहरू जी की तुलना में एक अतुल नीय प्रधान मंत्री हैं और उन्होंने ये अतुल नीय उपलत भी हासिल की है और एक बात और कहूँगा अंत में वाकई दोनों में बराबरी नहीं है हम लोग बच्पन में एक बड़ा घीत था जो हमारी पीडी और हमसे पहले वाली पीडी ने अवश्य सुना होगा कि देदी हमें आजादी बिना खड़क बिना ढाल उसमें एक लाइन थी कि फूलों की सेज छोड़के दोड़े जवाहर लाल वो तो भूलोंगी सेज पे थे और हमारे प्रधान मंत्री जी चाय की केटड़ी लेके प्लेटफॉन पे दोड़े नरिंदर लाल दोनों में जमीन आस्पान का अंतर था वो जवाराट के लाल थे और नरिंदर मोदी जी गुदड़ी के लाल थे वो हीरे जवाराद के बीच में उनका बच्पन गुज्रा और इन्हों ने गुदड़ी के लाल ने निकल कर आज भारत माता का भाल जिस मुचाई तक पहुचाया है उसके लिए सारा देश उन पर गर्व करता है अब मैं पिछली बात को छोड़ कर इस पर आता हूँ कि इस तीसरे टर्म में हमारी सरकार किस प्रकार की बातों पर विचार करने की तरफ ध्यान दे रही है राश्पदी महोद्या ने अपने बिल्दुक्रमांग पांच में इस विचा का उलेक किया है रिफॉर्म, परफॉर्म और ट्रांसफॉर्म आने वाले समय में सबसे बड़ी चुनोती हमारे सामने आने वाली है वो है एनरजी और एनरजी में ग्रीन एनरजी हमारी सरकार ने प्रधान मंत्री ची नरेंद मोदी जी ने इस विशेव को बहुत पहले से ध्यान कर इस बात को समझ लिया कि आने वाला एरा ग्रीन एरा है और याद करिए कि हमारी सरकार ने आने के बाद सबसे पहले क्या किया था LED बल्स देने चुरू किये थे अब तक 37 करोड LED बल्स दिस्रिब्यूट के जा चुके जो अमेरिका की कुल आबादी से अधिक उस समय हमारा अधिक्तम पावर कंजम्शन 50% से अधिक कोईले से होता था अगर हम विक्सित राष्ट बनना चाहते थे और केवल कोईले से कंजम्शन करते तो भारी मात्रा में कार्बन डिपोजिशन होता ग्रीन इनर्जी का टार्गेट जो हमारी सरकार ने रखा पुर्धान मंत्री जी के नित्रतों में ये टार्गेट रखा गया कि 2030 तक भारत की इंस्टॉल कैपेसिटी पावर जनेरेशन का 40% क्लीन इनर्जी से होगा और हमेशा सरकारों में देर में होता है कारे मगर महोदे मैं बताना चाहता हूँ पहली बार भारत के इतिहास में वो 40% इंस्टॉल कैपेसिटी बाई क्लीन इनर्जी का टार्गेट 8 साल पहले 2022 में चीफ कर लिया गया और अब 2030 के लिए रिवाइज टार्गेट 50% क्लीन इनर्जी का हो गया है ये दर्शाता है कि हमने कितना महत्वपूर छलांग लगाई है इसलिए हम तीसरे नंबर की देश बन गए है सोले नर्जी के संदर में 2014 में जहां सोले नर्जी 2.6 जीगावाट थी वहीं 2023 में 6.7 जीगावाट हो गई है और इतना ही नहीं अब प्रधान मंत्री जी ने जो एक प्रधान मंत्री सूर्य घर योजना चुरू की जो एलेक्रिक स्कूटर या एलेक्रिक कार चलाएंगे उनका चार्जिंग भी मुफ्की हो जाएगी सोचिए कि एक ऐसी योजना जिसमें किसी भी प्रकार का पर्यावरण पर आख्षेप नहीं आ रहा है पर्यावरण के उपर कोई प्रभाव नहीं पढ़ना है मुफ्त की उर्जा मिल रही है और वो भी सरकारी खजाने पर बगएर कोई बोज़ डाले जो लोग मुफ्त मुफ्त की बात करते थे अगर देखा जाए तो प्रधान मंत्री जी ने इमानदारी से एक ऐसी योजना के माध्यंग से देश के करोण लोगों को मुफ्त बिजली देने का प्रयास किया है जो अपने आप में अद्बूत और अलग है और आगे भी हम भविश में हाइड्रोजन इनर्जी मिशन की तरफ आगे बढ़ रहे हैं राश्पदी महोदया ने उलेक किया कि स्टार्टप के मामले में हम दुनिया के तीसरे बड़े एकोसिस्टम बन गए मगर हम तीसरे बड़े एकोसिस्टम से संख्या के आधार पे नहीं बने जब हमारी सरकार नहीं थी कुछ सो स्टार्टप थे आज एक लाग से उपर स्टार्ट अप है सभापधि मोहद एक लाग की संक्या मातपूर नहीं है छेसो पच्छत्र जिलों में से 600 जिलों में स्टार्ट अप काम कर रहे हैं यह हमारी सरकार की महत्तुप उपलब्दी है केवल स्टार्ट अप का मतलब दिल्ली मुंबई बैंग अपति महोदिया ने इस बात का उलेक किया कि 2014 में 209 हवाई मार्ग थे और अब 905 हवाई मार्ग हो गए अब लगबग हर राज्य में एक एरपोर्ट जरूर है और किस प्रकार का बदलाव आया है इसका उलेक दीचिए कि आज दुनिया में सबसे उचा पुल कश्मीर में चिन सरकार के समय में तयार हुआ है सबसे बड़ा केबल पुल गुजरात में हमारी सरकार के समय में तयार हुआ है और नदी के नीचे से चलने वाली मेट्रो खोलकता में हमारी सरकार के समय में तयार हुई है ये दर्शाता है कि विकास के नए प्रतिमानों पर किस प्रकार से इस सरकार के दोरान हम आगे बढ़ें देखें बड़े विश्यों की तरफ तो अक्सर लोगों का ध्यान काफी जाता है परन्तु मैं एक चीज़ पर ध्यान देना चाहता हूं कि मोधी जी की सरकार के समय में बहुत छोटी छोटी चीजे उनसे देश के विकास में क्या भूमिका हो सकती है उस तरफ ध्यान दिया गए मैं तीन छोटी चीजों पर ध्यान दिलाना चाहता हूँ शहद, शहद हम सब बहुत सामानी रूप से यूज करते हनी शहद का निर्याद 2014 में 445 करोड था और 9 सालों में बढ़कर 1623 करोड रूपए हो गया किसानों, खिलोना, देखिए जब हम चाइना की बात करते हैं तो बहुत सी बात हो दी थी खिलोने हमारे याँ क्यों नहीं बन सकते, इन 9 सालों में हमने 1844 करोड रूपए के खिलोने जो हैं वो एक्सपोर्ट किये हैं, यह हमने चोटी जी चीज में आगे बढ़ने का प्रयास किया और दूसरी चीज जो हमारे विरोधियों को चायद याद हो, खादी जिसका महात्मा गांधी जी के साथ बड़ा संबन्द माना जाता था हमारी बोधी जी के प्रयासों से 2014 में जो खादी का मार्केट 31,000 करोड रूपए का था वो अब बढ़कर 1,35,000 करोड रूपए का हुआ, यानि चार गुना अधिक खादी में हमने विर्दि प्राप्त की है और बड़े इस तर पे अगर हम देखें, तो डिफेंस मैनिफेक्टिरिंग जो कि हमारी सरकार आने से पहले होती नहीं थी जिसकी वज़े से हम सिर्फ हतियार खरीते थे और अपने आप बनाने की हमारे अंदर सामर्त तो थी और सरकारों में एक्षा शक्ति नहीं थी और अब इस तिति यह आई है कि अब एक लाग करोड रुपई की डिफेंस मैनिफेक्टिरिंग इस सरकार के कारिकाल में हो रही है डिफेंस एक्सपोर्ट हमारा अठारा गुना बढ़ा है और सभापति महोदे 500 हमारे डिफेंस के ऐसे प्रोड़क्ट है जिसे सरकार ने ने लिया है कि इनका इंपोर्ट बैन यानि जो पहले विदेश से आते थे वो 500 प्रोड़क्ट भारत में ही बनेंगे और वो विदेश से नहीं लिये जाएंगे और इतना ही नहीं उत्तर प्रदेश और तमिल नाडु में दो डिफेंस कॉरिडोर बनाए गए जिसका उलेक राष्टपदी महोदेया ने किया है जिसमें ब्रमोस मिजाइल बनने का उलेक में उन्होंने किया है जो भारत की पहली इंटरमीजेट रेंड बैलिस्टिंग मिजाइल है और जिसे हमने एक्सपोर्ट करने की शुरुआत की और फिलिपीन्स पहला देश बना जिसने वे एक्सपोर्ट का उडर लिया है तबापदी महोदेय में उत्तर प्रदेश का रहने वाला वहाँ ब्रमोस मिजाइल का कोई पार्ट बने कोई कमपोनेंट बने या अपने आप में कितने बड़े गर्व का विशय है मुझे याद है या हमारी सरकार मोदी जी की सरकार आने से पहले उत्तर प्रदेश की छबी क्या बना के रखी गई थे सिनेमा क्या बनता था उत्तर प्रदेश के जिला गाजियाबाद लकनव सेंटरल तो सिरीज बनती थी मिर्जापूर, तो ओंकारा में मेरट की गैंगवार, तो बाबर फिल्म में कानपूर की गैंगवार, तो कंपनी फिल्म में दिखाये जाता था कि जैसे कि मुंबई का सारा जो माफिया है वो पूरवी उत्तरप्रदेश से आ रहा है, आप सोचिए उस समय अवैद हतियारों के बनने के समचार आते थे, और अब इंटरमीजेट रेंज, बैलेस्टिक, मिजाईल उत्तरप्रदेश में डिफेंस कोरिडोर में बनने जा रही है, कितना बड़ा नजारा बदनने के बाद भी, जिनकी नजरे ही नहों, उनको नजारा कैसे नजर आ सकता है, यह समझा जा सकता है, अभी भाशन के बिंदुक्रमांग 17 में राश्पदी महोद्या ने भारत के पब्लिक सेक्टर बैंक्स के बारे में अपना विचार वेक्ट किया है, जिसमें विशेशकर मैं सिर्फ तीम का उलेक करना चाहूँगा, इस्टेट बैंक ओफ इंडिया Life Insurance Corporation of India और Hindustan Aeronautics Limited, यह तीनों इसलिए कि इनके बारे में केवल एक जेट साल पहले बहुत वितंडावाद मचाया गया, अपनी अपनी सीट पर जाए अपनी सीट पर जाए, प्लीज, मातर एक जेट साल पहले बहुत वितंडावाद मचाया गया, कि SBI डूब रहा है, LIC ड एक लाग चालिस हजार करोड रुपए का मुनाफ़ा कमाया है, जो आज तक कभी नहीं हुआ था, पिछले क्वाटर में State Bank of India का मुनाफ़ा केवल एक तिमाही का 21,000 करोड रुपए है, जो प्राइवेट और पब्लिक सेक्टर सारी कंपनियों में मिलाके सबसे जादा है, प कि हिंदुस्तान ऐरोनाटिक्स इलिमिटेट, मानी एलोपी कुछ बोलना चाहिए, प्लीज, प्लीज, सब पॉइंट ऑफ और रेज करने के लिए भी हम सरकार से इतना पूछना पड़ता है, तो यह बहुत ही अंडेमोक्रिटिक सिस्टम, मैं आपसे विननती करता हूं, प् सब लोग बैठी, हम बैठाए, पिर इस्पाइट बैठेश, इस बैठे़ एलोग कि ईया तो सिर्प अपना भाशन को बने आपना बाश्र चलाते ही रहे, कौन सुन ने माला है अपका बाशन हम तो नहीं सुन ए है वानने, मानने प्लेस, थेस थेस, धेस, थेस, थेस, थेस Нам सब्सक्राइब आप मैंने आगरह किया सभी लोग अपने सीट पर जाए जब तक नहीं गये थे आपने कहा में मुग दरोड़ पीज पीज़ प्लीज अवान यह भी पॉंट आप रेज़ करें किये हैं आप बैठें पाइंट आप डॉडर जो भी है जब बाहर लोग थे अपन He has to will. I will allow, he has to will. Point of order उठाणा चाहति नाचाती है, Pryμέका जी, आ आप सामत है? Point of order, Pry proved Pry combination point of order. आप ताहए पोडोडर. 毒 आप ताहे करिये point of order. सा-प। किस नयम केतात कौन सा? मैं बलकुल आपको नयम भी बताओंगी, सार, and I'm also a member of parliament and I have been given this right, कर्याएं, जर्फ प्रफ पार्ट पक्राइब, है प्रिकार्स अफ प्रसूज़न, कि जर्फ प्रिक प्राइब जायों प्राइब प्रस्वान थेसे भी काई। मेरा विचारिय था हमारे विपक्षिदल यदी हाउस अडर में होता तो पॉइंट अफॉडर जादा हूँ प्युक्त ने जराता परन्तु मैं अब अपना विशय आगे रखने का प्रयास करता हूँ कि स्टेट बैंक लाइसी ने और टाइम हाई प्रॉफिट पिछले कौर्टर में दर्ज किया है और हिंदुस्तान एरोनाटिक्स लिमिटेट को 29,000 करोड रुपए का रेविन्यू मिला है ये दर्शाता है कि किस प्रकार का दुश्परचार था और किस प्रकार का यथार्त आज आकड़ों के आधार पे देखने को मिलता है मैं यह भी याद दिलाना चाहता हूँ सभापति महोदय कि राश्परची महोदया ने अपने विवाशन में कहा कि भारत का विश्व की विकास दर में योगदान 15 प्रतिशत होने जा रहा है यानि इस प्रकार से भारत अब दुनिया के विकास में अग्ड़नी भूमिका निभाने जा रहा है तो इसी संदर में मैं उनी की बात को पुष्ट करते हुए ये बताना चाहता हूँ कि इंटरनेस्टरल मॉनिटरी फ्रंड आइमेफ की चीफ क्रिस्टिना जॉर्जिवा ने ये स्टेट्मेंट दिया है कि भारत 15% ग्रोथ में कंट्रिब्यूट करके दुनिया में ग्रोथ का इंजन बनने की भूमिका निभाने जा रहा है एक दौर था एक दौर था जब हम आइमेफ जैसे संगठनों से चैरिटी एक्सपेक्ट करते थे हम उनके सामने याचक बनके खड़े होते थे और आज आइमेफ की चीफ ये कह रही है कि भारत विश्व वरत्यवस्ता के विकास में याचक नहीं उसका संचालक बनके खड़ा हुआ है यह बाद राश्वज महोदे के उस बात से बहुत इसपश्ट होती है और इतना ही नहीं हमारी सरकार ने अपने समय में जिस प्रकार की सूचना क्रांती और डिजिटल रिवोलूशन लाया है जिसने की देश के अंदर ट्रांस्पेरेंसी और त्वरित एंड माइल डिर्वरी को इंशोर किया है आगे मैं आपका ध्यान सभापति महोदे आकरिस्ट करना चाहूँगा कि राक्पत महोदे ने अपने अभी बाशल के बिंदु क्रमांक 28 पर नालंदा विश्विद्याले की पुनर इस्थापना के संदर में ये कहा कि ये भारत की सांस्कृतिक चेतना की पुनर इस्थापना का प्रतीक था नालंदा सिर्फ भारत में ज्यान का प्रतीक नहीं था उस ज्यान के प्रतीक को जिस जंग से धस्त किया गया उस ध्यान के प्रतीक को जिस जंग से नश्ट किया गया ये भारत की सांस्कृतिक चेतना की वो जीवनी शक्ति का प्रतीक था कि हमारी सरकार ने उसको जिस जंग से इस्थापित किया है वो कितना गहरा घाव था भारत के उपर इसको मैं कोट करना चाहता हूँ बाबा साहब अम्बेटकर के शब्दों में, बाबा साहब अम्बेटकर में अपनी किताब जो उनकी राइटिंग और स्पीचेज और बाबा साहब अम्बेटकर published भाइ महारास्टा गवर्मेंट इन 1987, then republished भाइ Central Government इन जैनुरी 2014, इनी की सरकार में, Ministry of Social Justice and Empowerment के द्वारा, उनमें Decline of Buddhism में उन्होंने लिखाए, मैं कोट कर रहा हूं उनके उस आर्टिकल से How the Buddhists perished by the sword of Muslim invaders has been recorded by the Muslim historians themselves, summarizing the evidence relating to the slaughter of Buddhist monks by the Muslim generals in the course of their invasion in Bihar in 1197 AD. और आगे उन्होंने Vincent Smith को कोट किया है कि नालंदा विश्यू जाले के एक एक भिक्ष को पकड़ कर किस प्रकार से मार दिया गया, कुछ लोग अपनी जान बचाकर नेपाल और तिबच चले गए, मगर महुदै प्रभान मंत्री जी ने कहा कि आप पुस्तकों को जला सकते हो, आप इमारतों को जला सकते हो, पर भारत की ज्यान और संस्कृति की परंपरा को नहीं जला सकते हो, और इसलिए हमारी सरकार ने जो नालंदा का पुनर स्थापना करने का प्रयास किया है, वो भारत की ज्यान परंपरा को पुनर स्थापित करने का है, मगर सभापति महुदै जब भारत की सांस्कृतिक चेतना की बात आती है, तो निश्यत रूप से हमारे मन में नालंदा बोध गया, और उसी के साथ साथ भव शीराम मंदिर का विशे भी आता है परंतु इस बार बड़ी मज़ेदार बात है बड़ी मज़ेदार बात है कि आयोध्या की लोग सभाज सीट पर हमें वांचित सबलता नहीं मिली और उसको लेकर इनके चेहरों के उपर जो चमक दिखाई पड़ती है ये अपने आप में राजनेतिक विश्लेशों के लिए एक फूड पर थौट है क्योंकि इस प्रकार का एक वातावर्ण इस देश में बनाया गया कि एक वर्क के लिए आल आई शुड बी ओन रफा चाहें किसी को पता हो रफा है क्या कहां ये न पता हो पर दूसरे के लिए आई शुड नॉट बी ओन योध्या परंतु मैं ये भी बताना चाहता हूं सभापधि महोदय ये लोग समझ नहीं पाए आयोध्या में जब हमें वांचित सबलता नहीं मिली तो हमारे विरोधी बता क्या रहें देखे साब आप आयोध्या हार गए बस्ती हार गए परंतु महोदय मैं कह रहा हूं ये समझ नहीं पाए प्रभू की लीला क्या है जो लोग ये कहते थे कि राम हुए नहीं इसका सबूत दो वो उत्तर से दक्षिर तक राम से जुड़े इस्थानों का सबूत दे रहे क्या योध्या भी राम से जुड़ी थी बस्ती भी चाहता हूं महोदय राम चरित्मारस और आमान में भी उलेख है कि एक बार नागपाश भगवान राम को भी लगा था और नागपाश लगने के कारण एक मूर्चा आ गई थी और तब राम विरोधी दल में बड़ी खुशिया चा गई थी मगर वो प्रभू की लीला का हिस् अपनी शक्ति याद दिलाने के लिए और ऐसा पहली बार नहीं हो रहा है ऐसा पहली बार नहीं हो रहा है सभापती मोहदे आज से 30 साल पहले मुझे याद है उत्तर प्रदेश में जब समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस सबने मिलके सरकार बनाई थी सपा बसपा और कॉंग्रेस आइन मिलके तब एक नारा लगा था कि मिले मुलायम काशी राम हवा में उड़ गये जैशी राम मगर हम तब भी नहीं डिगे थे और जो हवा में उड़ाने की बात कर रहे थे तीन साल में केंदर में सरकार बना के दिखा दी थी और उत्तर प्रदेश में सरकार बनी थी अरे अब तो इतना अंतर आया है तब आप हवा में उड़ाने की बात कर रहे हैं अब आप एक-एक स्थान को बता रहे हैं आप मिश्चित रहिए जिसे एक हम लोग जो प्रसित भजन सुनते थे उसमें ये कहा गया है जो हनुमान जी का प्रसित भजन है कि रावन युद्ध अजान की हो तब नाक की फास सबैसरी डारो परंतु चिंता मत करिये वो शक्ति पुना जागरत हो रही है और वो जागरत होकर हमें पुना वहां तक पहुंचाने का प्रयास रखेगी और एक मैं गंभीर बात करते हैं स्री राम का विशें हमारे लिए हार जीत का वीशृत कर में हम दो सीटों की पारी थे थे टब युद्मीराष records करने पर शीह अर शीद केह साथ हमOut कुछ लोगों के मन में अभी भी इसको लेकर हो सकता हमारी तबस्चा में कोई कमी रही हो तो मैं यह कहना चाहूंगा भारत के सभी लोगों से अटल विहारी बाजपेजी की कविता की वह प्रसिद्व पंक जो उनकी कविता थी आओ मिलकर दिया जलाएं तो मैं इसके लिए कह की यग्यधूरा अपनों के विगनों ने घेरा अंतिमजय का वच्छ बनाने नवदधीच हड्डियां गलाएं आओ मिलकर दिया जलाएं अब सभापदी महोदय राष्ट्रपदी के अभिभाशन और शपत में हमारे विरोधियों ने बहुत बार सम्विधान का विशय बहुत उठाया और राश्टपति महदया ने अपने अभिवाशन के विंनुक्रमान का 28 पर सम्भिधान और सम्भिधान से जुड़े विश्यों के बारे में बात कही मगए महत्पूर बात किये हैं सभापति महदय कि सम्भिधान इस देश के लिए कितना महत्वूर्ण है और इन लोगों ने अपने समय में समिधान में क्या किया और किस भावना से प्रेडित किया मैं तीन उधारों के कंपरिजन से बताना चाहे था सभावणी महदेश सितंबर 1934 में नाजी पार्टी का नियूरं बंग में कंवेंशन हुआ जिसमें नाजीयों की बड़ी प्रसिद्र फिल्म ट्राइंफ अफ दो विल का मंचन हुआ और उस मंचन के बाद हिटलर के राइट हैंड आदमी रुडॉल्फ हैस ने नारा लगवाया था हिटलर इस जर्मनी एंड जर्मनी इस हिटलर और ठीक वही नारा 1976 में कॉंग्रेस के देवकांत बरुआ जो राष्टी है देखते हैं उन्होंने लगाया इंडिया इस इंडर को संबोधित करते हुए हिटलर ने कहा जजों को कि जो जज आज के जुक्तिया वशक्ता नहीं समझते मैं इंटर्वीन भी करूंगा उनको सुपरसीट भी करूंगा और उन्हें पत्से भी हटाऊंगा और ठीक यही काम 24 अप्रेल 1973 को सीमती इंद्रा गांधी ने किया जब और 49 समिधान संशोदन के द्वारा नियाएक समिक्षा के अधिकार को समाप्त कर दिया गया जैनि कोई जुड़ी श्री इस बात पर कोई टिपड़ी नहीं कर सकती है वो लोग आकर आज कहते हैं कि इनको समिधान की रक्षा करने की यावशक्ता है और 42 समिधान संशोदन ऐ जिसमें 40 आटिकल बदले गए 14 आटिकल नए जोड़ दिये गए दो नए चैप्टर जोड़ दिये गए और बाबा साब अमबेटकर ने प्रेम्बर ऑफ़ कॉंसिचूशन जिसे समिधान की आत्मा कहा था उस आत्मा को भी बदल दिया गया वो लोग आज कहते हैं और आज प्रेस की सुतंता की बात कहते हैं उस समय जो अकबार छपते थे तो पी आई बी को एक एक लाइन वेट करानी पड़ती थी पी आई बी से तब जाके समाचार पत्र में कुछ छपता था और जिसके लिए उस जमाने में एक मशूर शेयर बोला गया था आज सब को पता होगा कि अर्दू के बड़े प्रसित शायर गालिब हुए हैं मीरतकी मीर हुए हैं चेक महुम्मद इबराहिम जोख हुए हैं तो लोगों ने दिल से दुखी होकर कहा था कि अब तो गालिब जोख साहिर मीर सरकारी अब तो गालिब जोख साहिर मीर सरकारी शायरी की हो गई तासी सब्सक्राइब महोदे मगर इतना ही नहीं था यह सिर्फ एमर्जेंसी का विश्य नहीं थी मैं यहाद दिलाना चाहता हूँ जब जब यह सप्ता में आये समिदान खत्रे में आया सब्सक्राइब में अब जब सब्सक्राइब नहीं था है और तब हमने उसका विरोध किया, मैं बिनमृता जे पूछा चाहता हूँ, दुनिया में कोई एक सेकुलर देश बताईए, जहां शरीया समिधान से उपर होता हो, यह सिर्फ हमारे देश में था, और समिधान सबसे बड़े खत्रे में था, अब मैं दूसरी बात बताना चाहत हूँ, 1992 में, पीवी नर्से माराग जी के समय में, धाचा गिरने पे हमारी उत्रप्रदेश की सरकार बरखास कर दी गई, समझ में आता है, बादपा की सारी सरकारे बरखास कर दी गई, किस आधार पे, समिधान खत्रे में था, 1994 जहारखंड मुक्तिमोर्चा रिश्वत जिसमें था, जहारखंड मुक्तिमोर्चा के तीन सांसदों ने पैसा लेकर कॉंग्रेस की सरकार को बचाया है, उस समय जुडिशन इम्मुनिटी थी, अपकोर्ट ने उसको हटाया है, समिधान खत्रे में, जब जब ये सत्ता में आते हैं, समिधान खत्रे में आता है, और स किसकी सर्वोच एक्जिकुटिव बॉड़ी क्या है समिधान के जाब से, यूनियन कैबनेट, ये यूनियन कैबनेट के उपर नेशनल इड्वाइजरी काउंसिल किसने बनाई, ये समिधान को खत्रे में डालना नहीं था, क्या, समिधान खत्रे में था, और ये बताईए, काउंसिल के चेर्मेन को कैबनेट का रैंक था, और वो रैंक असमवैधानिक था, लोगों को याद नहीं होगा, मार्च 2006 में, श्रीमती सोनिया कांदी जी को ऑफिस आप प्रॉफिट के मुद्दे को उपर इस्तिफा देना पड़ा था, जोंकि वह पद असमवैधानिक था और यह भी आद होना चाहिए, इसी सदन के सदसे हैं, जैबच्चन जी को पहले इस्तिफा दिलवाए गया, उस शक्कर में तुझ भी इस्तिफा देना पड़ गया था, बाद में जब वो रियलेक्ट होके आईए, उस बीच में सम्विदान संशोधन करके, नेश्रेल खत्रे में नहीं था, सम्विदान खत्रे में था, और जिस समय देश की हाइस्ट एक्जिकुटिव बाड़ी, जूनियन कैबनेट कोई परस्ताव पारित करती है, और उसके परस्ताव को कोई कहे कि मैं पब्लिक ली चीर के ठेक दूँगा, यह सम्विदान के चिनने चिनने उड़ाना है, यह सम्विदान खत्रे में था, सम्विदान उनके जमाने में हमेशा खत्रे में रहा है, और हमने हमेशा सम्विदान का बचाव किया है, और मैं एक घटना याद दिलाना चाहता हूं सबापदी मोदे, सम्विदान को इतना ही खत्रे में नहीं डाला है, अधुलनसीर मदनी जो तमिलनाडु के जेल में बंद है उसे रिहा कर दिया जाए और 117 के 117 विधायक सारे कॉंग्रेसी सारे कम्निस्थ उसके पक्ष में वोट करते हैं यारि एक आतंगवाद के आरोपी के पक्ष में विधान सभा का प्रयोक करना यह समिधान खत्रे में था जब जब इनके हाथ में सत्ता आई है समिधान खत्रे में रहा है और सभापधी मोहद है मैं यह भी पताना चाहता हूँ यह कहानी यहीं पर नहीं रुकी अब जब हम सत्ता में और विपक्ष में याद करिए इन्होंने C.A. के खिलाब परस्ताव पारित किया C.A. केंडर के द्वारा पारित कानून के विरुद को राज़ेदान सभाथ चुनाओ कोई परस्ताव पारित कर सकती है नहीं ऐसा करना समिधान को खत्रे में डालना और इनके समय में समिधान को इन्होंने फिर खत्रे में डाला और मैं यह भी पताना चाहता हूं कि C.A. नागरिकता से दो नेता जेल में चले गए तो इनको लगता है कि समिधान खत्रे में आ गया है और इनको लगता है कि वो नियाई कारवाई के तहद नहीं गए तो मैं अपने विरोधियों के सुलब संग्यान के लिए याद दिला देना चाहता हूँ कि ये क्या 2014 के बाद ही हुआ है सौनिया जी और राहुल जी को जिसने सर हरेल्ड केस में बांड लेना पढ़ा वो 2013 हमारी सरकार नहीं थी हमारी सरकार नहीं थी मुनाइम सिंगी मायवती पे 2006 साथ में डिस्प्रोड रेजर्ट का केस हुआ हमारी सरकार नहीं थी मैं सिर्व यह बताना चाहता हूँ तीस साल से देख रहे हैं सभापधि महुदय हम लोग छात्र जीवन से प्रोड़ावस्ता में आ गए है जेल में अंदर बाहर अंदर बाहर आने जाने का खेल देखते हुए और अब हमसे कहते हैं कि 2014 के बाद ये है वास्विक्ता ये है कि सम्धान के साथ खिलवार सड़ेव इन्होंने किया है इसलिए मैं इनके लिए एक लाइन कहना चाहूंगा उसके बावजूद ये किस जंकी भाशा और आच्रन प्रयोग करते हैं तो मैं एक लाइन कहना चाहूंगा कि लहजे में बद्जुमानी लहजे में बद्जुमानी और चेहरे पे नकाब लिए फिरते हैं जिनके खुद के बही खाते वे हिसाब बिगड़े हैं वही हमसे सारा हिसाब दिये फिरते हैं और राश्वदी महोद्या ने अपने अंतिम बिन्दु में ये कहा कि 2047 में भारत को विक्सित राष्ट बनाना है और विक्सित राष्ट के लिए उन्होंने ये बताया कि किस प्रकार से हमारी सरकार आगे बढ़ रही है मैं एक उधारण देना चाहता हूँ कि डिजिटल रिवोलुशन एक ऐसा रिवोलुशन था भारत जिसके बारे में कहा जाता था यहां साक्षरता और समझ का दर्खम है तो यह देश कैसे डॉप्ट होगा मोदी जी ने आने के बाद जो डिजिटल रिवोलुशन लाया है आज दुनिया में होने वाले डिजिटल ट्रांजेक्शन का 46% भारत में होता है 46% जो हमारे बाद आने वाले चार देशों में मिला कर भी कम है और यहां पर मैं एक और बाद भी कहना चाहता हूँ कि उन्होंने अंतिम समय में अंतिम बात करते हुए एक चीज कोट की थी कि पूरी दुनिया में उन्होंने वेदों के वाक्यों को कोट किया लाश्पधी महोदया ने जिसका जो उन्होंने बोलाता समानों मंत्रह समीती समानी अर्थात सभी लोग समान लूप से आएं और एक समान लूप से आगे बढ़ें और एक साथ आगे आए, मगर सभापधी महोदे, मैं आश्वस करना चाहता हूँ, आज से कुछ साल पहले, डिस्कवरी चैनल पर एक प्रोग्राम आता था, माइकल गुट से स्टोरी ओफ इंडिया, जिसमें उसने कहा, कि इंडिया में वो पोटेंशल है, तो अगर इंडिया नहीं है, सभापधी महोदे, उसने कहा, इंडिया विल बीड़ बिगेस्ट और रिचेस नेशन ऑन दिस अर्थ, दप्लेस एड़ विच इट रिमेंड मोस्ट टाइम इन अर्थात वो जो हमारा अतीद था, वो हम प्राप्त करके रहेंगे, और मैं एक बात और कहना चाहता ह हमारे विरोधी लोग किस विचार की बात करते हैं, इनके मन में, सुनिये, इनके एक बहुत बड़े आइडियोलोजिकल ठिंकर थे, जो चुनाओ के दोरान क्या बोले, कि उत्तर भारती यूरोपियों से हैं, तो पश्यम वाले अरब वालों से जोड़े हैं, तो पूरब व अरब के लोग भारत के बारे में क्या सोचते थे, या अरब के कई हिस्टोरियन्स जिसमें इबने असीर, इबने कतीर, इबन खल्दूम ने, यह वर्ड यूस किया है, अजीजुली इल्मीन इन बिनादुल इन हिंद, अर्थाद, दकूल ब्रीज ओफ विजडम तॉम्स पॉन दे लैंड अफ इंडिया, और यह हम को सम्झाते हैं, हम उदर से आए, और मैं, प्रबुद लोग जग कहना चाहता ह इबन खल्दूम ने, प्रदूम ने, और मैं, प्रदन के नेता के रूप में, मुझे पहली बार बोलने का सौभागि मिला है, मैं आपका धन्यवाद करता हूं, मैं सोचता था कि मेरी शुरुआत कोई अच्छे प्लेजन्ट्री के साथ शुरू होगी, और मैं प्रजातांत्रिक मुल्यों के साथ चल रही विशेयों के बारे में, प्रजातांत्रिक तरीके से चर्चा करेंगे, लेकिन मुझे दुख के साथ बताना पड़ता है कि यह जो एल्डर हाउस है, यह जो काउंसिल आफ स्टेट्स का हाउस है, यहां पर जिस तरीके से डिमोक्रिटिक नॉर्म्स को ताक पर रख कर, यह खाउस को होस्टेज बनाने का प्रयास हो रहा है, खाउस को एक तरीके से कारे करने में जो रुकावट पहदा की जा रहा है, झाल, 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 सगरिका गोस सगरिका गोस सगरिका गोस युराइ